नमस्कार दोस्तों, अगर आपने Home Science से पढ़ाई करा हुआ है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Home Science से पढ़ाई करने के बाद आप कौन-कौन सा करियर चुन सकते हो। तो गाइस, अगर आपने Home Science में ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इसके अलावा अगर आपने पीएचडी करा हुआ है तो फाइनली आप रिसर्च के क्षेत्र में करियर बना सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज में एज अ प्रोफेसर भी नियुक्त हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप चाहें तो अगर आपने Home Science से पीजी किया हुआ है तो आप ईजिली किसी भी इंटर कॉलेज में क्लास इलेवंथ एंड क्लास ट्वेल्थ के टीचर बन सकते हैं फाइनली Home Science सब्जेक्ट से। इसके साथ अगर आपने Home Science से ग्रेजुएशन किया है और आपने बीएड किया हुआ है तो आप किसी भी कॉलेज में नाइन्थ एंड टेंथ के टीचर भी बन सकते हैं। इसके साथ साथ आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है, अगर आपने बीएड या फिर डीएलएड किया हुआ है Home Science सब्जेक्ट के साथ तो इजीली आप प्राइमरी के भी टीचर बन सकते हैं। तो ये तो हमने आपको बताया कि टीचिंग में कितना आपके पास अपॉर्चुनिटी है। इसके बाद बात आती है टीचिंग के इतर और कौन से क्षेत्र हैं जिसमें आप करियर बना सकते हो। इसके साथ ही साथ आप सेल्स में भी करियर बना सकते हो, इसमें बेबी फूड्स का प्रमोशन कर सकते हो और भी बहुत सारी चीजें होती हैं जो कि आपको अपॉर्चुनिटी के रूप में मिलती हैं। इसके साथ आप किसी अच्छे होटल में, रेस्तरां में, टूरिस्ट रिजॉर्ट में, कैटरिंग में भी आप हाउसकीपिंग डिपार्टमेंट की देखरेख कर सकते हैं। हाउसकीपिंग डिपार्टमेंट में मैनेजमेंट या फिर अन्य काम कर सकते हैं। इसके साथ बहुत सारी ऐसी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं जो कि home science graduate and post graduate को प्रीफर करती हैं अपनी इंडस्ट्री में जॉब के लिए। साथ ही इस इंडस्ट्री में आप रिसर्च असिस्टेंट के रूप में काम कर सकते हो। इसके साथ एज ए डाइटिशियन के रूप में भी आप काम कर सकते हैं। इन सभी के साथ आप महिला बाल विकास अधिकारी बन सकते हैं। साथ ही साथ जितने भी गवर्नमेंट जॉब है उन सारे गवर्नमेंट जॉब में आप Home Science के बेसिस पे अप्लाई भी कर सकते हो। तो ये सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती हैं अगर आपने Home Science से पढ़ाई करी हुई है तो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप शेयर जरूर करिएगा।